तो मैं लेके हैं आपके लिए एक सीरीज जो Unity Developer Interviews में पूछी जाती है तो पहला question यह है कि अगर आपसे पूछा जाए वेक्टर 3 0,1,0 को आपको 2 words में लिखना है तो आप क्या लिखेंगे या फिर आपसे पूछा जाए कि वेक्टर 3 1,0,0 को क्या लिखे जाएगा एक सीरीज होती है जो की इसके परावार होती है देखिए जो X-axis होती है वो horizontal होती है और जो Y-axis होती है वो vertical upward and downward और Z-axis होती है forward और backward तो हम इसके according देखेंगे कि हमारा जो वेक्टर है वो क्या है अगर हमारा जो वेक्टर है जैसे कि पहला कोशन क्या था 0,1,0 यह Y-axis में positive है तो हम बोलेंगे वेक्टर 3.up अगर मैं 1 की जगे माइनस 1 करता 0,-1,0 तो क्या होता Y-axis में negative तो हम बोलते है वेक्टर 3.down similar for X and Z, अगर Z में positive है तो forward, Z में negative है तो backward, so hope आपको समझाया हो और अगर आप मुझसे connect करना चाहते है डारेक्ली तो आप LinkedIn, Instagram से कर सकते हैं